आपको लिए चलता हूँ ब्राजिल के एक दूर तराज इलाके में आज की हमारी इस मूवी का नाम है टूरिस्टोस और इसका मतलब होता है टूरिस्ट मूवी 2006 में रिलीज हुई थी मूवी में ज़्यादा हॉरर तो नहीं है लेकिन ये एक माइंड ब्लॉविंग मूवी है जो कि हम वीडियो में आगे देखेंगे तो चलिए हम चलते हैं आगे वीडियो में मूवी की शुरुआत में हम एक लड़की को देखते हैं जो कि होस्पिटल जैसे एरिया में थी और स्ट्रेचर पर लेटी होई थी वो बार बार यही कह रही थी कि उसे घर जाना है उसे घर जाना है और यह सीन यहीं पर कट हो जाता है फिर अगले सीट में हम कुछ न्यूस पेपर्स की कटिंग को देखते हैं जिसमें यह लिखा था कि कई टूरिस्ट जो कि ब्राजिल घुमने आए हैं वो ब्राजिल के चंगलों से गायव हो चुके हैं यानि कि वे मिसिंग हैं फिर आके हम यह देखते हैं कि एक बस ड्राइवर बहुती ज़्यादा खराब ड्राइविंग कर रहा है बस पूरी तरह से टूरिस्टों से भरी हुई थी जिसमें एलेक्स अपनी बेहन बी और उसकी फ्रेंड एमी थी बस में और कैसा टूरिस्ट मजूद थे जो कि कई देशों से आई हुए थे बस का ड्राइवर बहुत खराब ड्राइविंग कर रहा था जिसका कारण वो बस एक मोड के आने पर पलट जाती है और सभी तूरिस्ट उस बस के पलटने से पेले जैसे तेसे उस बस से निकल जाते हैं जिसके जिसके बाद में वो बस नीचे खाई में चली जाती है और सभी तूरिस्ट सही सालमत बहार बच जाते हैं ये सभी तूरिस्ट ब्राजिल के एक शहर जा रहे थे जहां जाने का रास्ता एक जंगल से गुजरता था और ये सभी लोग उस जंगल के रास्ते में फसे हुए थे यहाँ पर एलेक्स की मुलाकात एक आस्ट्रेलियन लड़की पुरू से होती है और उन्हें फीन और लियॉन नाम के दो और लोग मिलते हैं ये सभी लोग काफी देर तक दूसरी बस का इंतजार करते हैं लेकिन वहाँ तक बस तो क्या कोई गाड़ी भी नहीं आती फिर वो ये देखते हैं कि कुछ लड़कियों को ये पता चला है कि जंगल के किनारे पर बीच है और वहाँ पर बार भी है और बार का नाम सुनकर सभी टूरिस्ट खुश हो जाते हैं वे सभी उस बार की तरफ जाते हैं जो कि बीच के किनारे पर था और सभी बीच को देखकर खुश हो जाते हैं वो वही पर उकने का फेसला करते हैं क्योंकि वे सभी यहाँ पर फन करने आये थे चाहे वो यहाँ पर करे या कहीं और बात तो एक ही थी सभी बहुत देर तक वहाँ पर बीच और समंदर में इंजॉय करते हैं फिर सभी बार पर जाकर ड्रिंक करते हैं और सभी वहाँ पर ये प्लान करते हैं कि वे आज रात को यही पर उखने वाले हैं दूसरे सीन में हम यह देखते हैं कि एक डॉक्टर जो कि बच्चनों को वेक्सिनेट कर रहा था उसके पास एक लड़की का फोन आता है जो कि इसी बार में काम करती थी और बार में काम करने वाली ये लड़की उस डॉक्टर को इन सभी लोगों की जानकर यान दे देती है प्रू को वहाँ पर एक लड़का मिलता है जिसका नम किकू था और वो एंगलिश बोल सकता था जिससे कि उन्हें बाकी लोगों के साथ कम्विनेट करने में आसानी होती फिर रात के समय सभी वहाँ पर ड्रिंक करते हैं और इंजॉय करते हैं फिन को वहाँ पर एक लड़की मिलती है जो कि उसके साथ कुछ टाइम बिताती है और इंटिमेट होती है जिसके बाद में वो लड़की उसके पेसे लेकर वहाँ से चली जाती है रात का समय सभी इंजॉय करते हैं और डांस भी करते हैं वे काफी ज़्यादा ड्रिंक भी करते हैं और उन्हें बाद में ऐसा ये लगता है कि वे सभी ब्योश होने लगे हैं अगली सुबह जब एलेक्स की नीद खुलती है तो वो अपनी बेहन भी और प्रू को ढूंडता है और उन्हें ये पता चलता है कि उनके ड्रिंक में कुछ मिलाय हुआ था और यहां के लोगों ने उनका पासपोर्ट, पेसे, सामन सबी चीज़े लूट ली है उनके टूरिस्ट ग्रूप के एक कपल को वहां के कुछ लोग बंदी बना कर जंगलों में कहीं पर ले जा रहे थे जब उन्हें होश आता है तो वो वहां से भागने की कोशिश करते हैं लेकिन वो आदमी उस लड़के को तलवार से काट कर मार डालते हैं और लड़की ये देखकर बहुत डर जाती है वो वहां से भागने लगती है लेकिन उसे ये नहीं पता था कि आगे खाई है और वो खाई में गिर कर मर जाती है एलेक्स और बाकी के लोग पास के टाउन में जाते हैं जहां पर वो पुलिस की मदद ले सके लेकिन टाउन के लोगों को पुलिस के बारे में कुछ भी नहीं पता था कि आखिरकर पुलिस होती क्या है और टाउन के लोगों को उनकी भाषा भी समझ में नहीं आती थी फिर एक छोटा सा लड़का एलेक्स की टोपी पहन कर उन्हें दिखाई देता है जिसके पीछे लियौन भागता है लेकिन अंजाने में लियौन उस लड़के को गैल कर देता है जिससे की सभी टाउन के लोग लियौन के पीछे पढ़ चुके थे फिर वहाँ पर किकु आकर उन सभी को उन टाउन के लोगों से बचाता है वो उनसे ये कहता है कि यहाँ पर टाउन में रहना उनके लिए ठीक नहीं है इस टाउन में ना तो पुलिस है और ना ही बचने का रास्ता वो उनसे कहता है कि टाउन के लोग उन्हें मार देंगे इस टाउन से भार जाने के लिए कोई भी बस नहीं चलती और इस टाउन से गुजरने वाली अगली बस आज से दो दिन के बाद में याँ पर आने वाली है जिससे कि वे सभी यहां से जा सकते थे कीकु उन सभी से यह कहता है कि वो उन सभी को अपने अंकल के घर ले जाएगा जहाँ पर वो दो दिनों तक सेफ रे सकते हैं और कीकू के अंकल का घर जगलों के बीचों बीच में था, फिर हम ये देखते हैं कि जगलों में इनसानों के कटे हुए पार्ट्स पड़े वे हैं, जिसे पक्षी खा रहे हैं, फिर अगले सिन में हम उसी डॉक्टर को देखते हैं जिसका नाम जोमारा था, उसका एक आदमी उसे एलेक्स और बाकी लोगों के फोटोज दिखाता है और कहता है कि ये सभी लोग कीकु के साथ में हैं और कीकु उन्हें यहाँ पर ला रहा है यानि की कीकु उन सभी टुडिस्ट को अपने अंकल के घर नहीं बलकि इस डॉक्टर के पास में ला रहा था जो कि उनके साथ नजाने क्या क्या करने वाला था डॉक्टर का एक आदमी उसके पास में पहुशता है और वो उसे उस कपल के मरने के बारे में बताता है जिससे डॉक्टर बहुत नाराज हो जाता है और एक स्टिक को उस आदमी की आख में गुसा कर उस आदमी को तलपा तलपा कर मार डालत जो कि बहुत ही सुंदर तो थी ही लेकिन वो बहुत ही खतरनाक भी थी वो सभी को पहले अपनी सिक्रेट प्लेस पर ले जाता है जहां पर सभी आराम करते हैं जिसके बाद में किकु सभी को वापस जाने को कहता है क्योंकि उसे ये लगता है कि ये लोग अच्छे हैं और वो उन्हें खतरे में डालना नहीं चाता था जाते समय सभी नदी के किनारे थोड़ा 演्ज्वय करते हैं लेकिन डाइव करते समय किकु को सरपर पथर लग जाता है और वो घायल हो जाता है सभी टूरिस्ट के सामने किकु था अपनी गायल हालत में वो उसे वापस ले जाते हैं तो काफी देर हो जाती इसलिए वो उसे उसके अंकल के ही घर वापस ले जाने के सोचते हैं क्योंकि उन्हें ये नहीं पता था कि उसके अंकल के घर पे आखिर कार है क्या वे सभी जब उस घर में पहुचते हैं तो उन्हें उस घर में अजीब-जीब चीज़ें मिलती है जैसे की ड्रक्स, मेडिकल एक्विप्मेंट्स और कई सारे लोगों के पासपोर्ड जिसके बाद में फिन कीकु के कटे घाव को जोडने के लिए एक स्टेपल की मदद से उसके घाव को स्टेपल कर देता है जिसमें कीकु को बहुत ज़्यादा दर्द होता है जिसके बाद में सभी टूरिस्ट महीं पर रुकने का सोचते हैं क्योंकि वहाँ पर तेज बारिश हो रही थी और बाहर निकलना उनके लिए खत्रे से खाली नहीं था। फिर रात के समय सभी को हेलिकॉप्टर के आने की आवाज सुनाई देती है जिसके अंदर से डॉक्टर और उसके लोग बाहर आते हैं। किको उन सभी लोगों को कुछ समझाने की कोशिश कर रहा था लेकिन वे सभी नहीं मानते हैं। फिर डॉक्टर की टीब में से एक लड़की एलेक्स और सभी लोगों को यहां से भागने को कहती है लेकिन वो यह समझ नहीं पाते कि आखिरकर वो इसा चुके रही है। और फिर वो डॉक्टर सभी को केद कर लेता है। एमी की जब नहीं खुलती है तो वो खुद को डॉक्टर के ओपरेशन थीटर में पाती है। जहां पर पास में फिन भी बंधा हुआ था और बाकि के लोगों को बहर कुतों के पिंजरों में केद गया हुआ था। दॉक्टर ने एमी को एनेस्टेस्या दिया था और वो अब उसके बॉड़ी के पाठ्स को निकालने वाला था। एमी डॉक्टर के सारी बाते सुन सकती थी और डॉक्टर उससे ये कहता है कि वो उसकी कडिनी, आके, लिवर और उसके दिल को निकालने वाला है वो उनके body parts को निकाल कर एसे लोगों को बेचेगा जिने इनकी जरूरत है और वो इसके बदले काफी मोटी रिकम देने को तेयार है वो डॉक्टर यही काम करता था तूरिस्ट को पकड़ कर उनके body parts को बेचना और फिर बातो ही बातों में वो डॉक्टर एमी की body से उसके parts को निकाल रहा था एक एक करके फिन एमी के पास में ही लेटा हुआ था और वो इस सब नजारे को अपने आखों से देख रहा था डॉक्टर एक एक करके एमी के बॉड़ी के पार्ट को निकाल देता है और एमी तब तक जिन्दा थी लेकिन जब डॉक्टर जैसे ही एमी के दिल को उसके शेरी से निकाल कर अलग करता है तो एमी तुरंत मर जाती है यहाँ पर बाहर पिंजरे में एलेक्स प्रू और बाकी के लोगों को निकाल लेता है नीचे जमीन में गड़ा खोद कर लेकिन तब ही वहाँ पर डॉक्टर का एक आदमी आ जाता है वो आदमी उन्हें पकड़कर डॉक्टर के पास ले जाने वाला था लेकिन कीको वहाँ पर आकर उस आदमी को मार डालता है और उन सभी लोगों की वहाँ से भागने में मदद करता है एलेक्स एमी और फिंग को वही पर छोड़कर भागने वाला नहीं था और वो बी और प्रू से कहता है कि वो यहाँ से भाग जाए और नदी के किनारे उनका इंतजार करे वे एमी और फिंग को लेकर वापिस आएंगे लेकिन जब वो एमी और फिंग को बचाने के लिए वापर घर में पहुचते हैं तो वहाँ पर डॉक्टर की नर्स फिंग को एनेस्थेसिया दे चुकी थी यानि कि अब वो खोश में नहीं था एलेक्स लियोन और कीकू जब डॉक्टर के ऑपरेशन थीटर में पहुचते हैं तो उन्हें ये पता चलता है कि एमी मारी गई है और वो फिंग को बचाने के लिए पहुचते हैं लेकिन फिंग तो बेहोशी की हालत में था वो जैसे तेसे गसीट कर फिंग को बाहर निकालते हैं लेकिन डॉक्टर का आदमी उसे बंदुख से मार देता है और साथी साथ वो लियोन को भी मार डालता है जिसे देखने के बाद में डॉक्टर बहुत नाराज होता है क्यूंकि उसे सभी लोग जिन्दा चाहिए थे फिर अगले सुबह होने पर एलेक्स और कीकु जैसे तेसे अपनी जान बचा कर बी और प्रू के पास पहुचते है जहां पर डॉक्टर और उनका आदमी भी पहुच जाता है कीकु सभी को पानी के अंदर वाली गुफाव में ले जाता है डॉक्टर उसके आदमी से बचने के लिए लेकिन वे कीकु और सभी लोगों को उन गुफाव में जाता हुआ देख लेते हैं डॉक्टर का आदमी कीकू और एलेक्स पर गोली चलाता है जिसमें कीकू मारा जाता है और एलेक्स के हाथ के पास से गोली छूकर निकलती है जिसके बाद एलेक्स बाकी लोगों को लेकर गुफा के गहरे रास्तों में निकल जाता है ये गुफाएं बहुत ही खतरनाक थी और अपने टॉर्च को पानी की गहराईयों में गिरा देती है मतलब कि अब उसके पास बचने का कोई भी रास्ता नहीं था चूगी उन गुफाओं में अब अंदेराई अंदेरा था और बाहर जाने का रास्ता तक दिखाई नहीं दे रहा था बी अंदेरे में खो चुकी थी लेकिन डॉक्टर का आदमी उससे अपने टॉर्च से ढून लेता है वो आदमी बी को मारने की कोशिश करता है और बी उससे बचने की उन गुफाओं में चारों तरफ पानी पानी भरा हुआ था वो सांस लेने की जरा भी जगे नहीं थी लेकिन बी जैसे तेसे उन गुफाओं में चोटे चोटे पॉकेट से सांस लेती है और अपने आपको जिन्दा रखती है फिर अचानक डॉक्टर का आदमी बी को पकड़ लेता है और उससे तीर से मारने की कोशिश करता है लेकिन मौका देखकर एलेक्स डॉक्टर के सिर पर पत्थर मार देता है लेकिन डॉक्टर उससे मरता नहीं है वो अपने आदमी से सभी लोगों को मारने को कहता है लेकिन उस डॉक्टर का आदमी उन पर गोली नहीं चलाता बलकि वो उस डॉक्टर को ही गोली से माँ डालता है फिर जैसे तेसे सभी लोग टाउन में पहुचते हैं जहांपर टाउन के लोग उनकी मदद करते हैं और वे उन्हें प्लेन तक सही सलामत पहुचाते हैं जिसके बाद में ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है I know दोस्तो कि ये मूवी कोई होरर मूवी नहीं है लेकिन मेरी माने तो आपको ये मूवी ज़रू देखना चाहिए क्योंकि ये मूवी बहुत इंट्रेस्टिंग है और इस मूवी के कई सारे सीन बहुत ज़्यादा अमेजिंग है I hope दोस्तो आपको ये वीडियो ज़रू पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और कमेंट करके अपने वीव ज़रू शेयर करें अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करें क्योंकि और भी कई सारे वीडियो दिल देखी आने वाले हैं